Hello everybody, welcome to our channel Our Health and Wellness. So today we are going to discuss about benefits of walking slowly. अगर आप धीरे धीरे चलते हैं, धीरे धीरे भी वॉक करते हैं तो आपको क्या बेनिफिट्स मिल सकते हैं, आज हम उसके बारे में जानेंगे। सबसे पहले बेनिफिट तो ये होता है कि आपकी मसल टोन मेंटेन रहती है, स्पेशली लेग्स में, आपकी बैक में, जिससे क्या होता है कि आपको मसल सोरनेस नहीं होती। जो एक्सरसाइज के बाद पेन हो जाता है मसल्स में, वो नहीं होता। नेक्स्ट आता है कि आप फिज़िकली एक्टिव रहते हैं, आप डिप्रेशन को कॉम्बैट कर सकते हैं। नेक्स्ट आता है आपकी स्लीप रेगुलेट हो जाती है, आप आसानी से सो सकते हैं और आपकी क्वालिटी ऑफ स्लीप भी बहुत बेटर हो जाती है पहले से। आपके एनर्जी लेवल्स इंक्रीज अप हो जाते हैं, आपका ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होता है और इससे क्या होता है कि आपको ब्लड क्लॉट की प्रॉब्लम नहीं होती, वेरिकोज वीन्स की प्रॉब्लम नहीं हो पाती, आप उससे बचे रहते हैं। और स्पेशली अगर आप खाना खाने के बाद वॉक करते हैं, धीरे धीरे भी वॉक करेंगे तो आपका डाइजेशन इम्प्रूव होता है, आपका डाइजेशन जो एंजाइम्स हैं वो स्टिमुलेट हो जाते हैं, आपको एसिड रिफ्लक्स की जो एसिडिटी हो जाती है खाना खाने के बाद, वो प्रॉब्लम काफ़ी हद तक कम हो जाती है, ब्लोटिंग कम हो जाती है और आप वेट मैनेजमेंट भी बहुत अच्छे से कर सकते हैं अगर आप स्लोली वॉक करते हैं, क्योंकि आपकी मेटाबॉलिज्म इंक्रीज़ हो जाती है और आप इजीली फैट बर्न कर पाते हैं। आपका स्ट्रेस लेवल्स कम हो जाते हैं, आपका माइंड काम डाउन हो जाता है और आपके जॉइंट्स के लिए बहुत अच्छा है। क्यों? क्योंकि अगर आप धीरे धीरे वॉक करते हैं तो अगर जॉइंट पेन है भी तो भी आप वॉकिंग के बेनिफिट्स ले सकते हैं। So that's all for the day. Thank you so much.